ओम शांति। आज थोड़ा सा आपको बताएंगे कि आध्यात्मिकता का हमारे जीवन में क्या महत्व है, क्योंकि हमारे जीवन में जो उतराव चढ़ाव आते हैं ना, उसका कारण क्या है कि हमें सत्य की समझ नहीं है और वो आध्यात्मिकता से ही हमें मिलती है। तो देखिए, जैसे एक टेबल होती है ना, एक टेबल के चार पिलर्स होते हैं, चार टांगे होती हैं। अगर वो चारों टांगे मजबूत हैं और बराबर हैं तो टेबल बहुत मजबूत होती है। कितना भी उस पर वजन रख लो वो हिलेगी नहीं, टूटेगी भी नहीं, क्योंकि बैलेंस्ड है चारों टांगों से। अगर एक टांग पतली है या छोटी बड़ी है तो वो टेबल हिलती रहेगी। ऐसे ही हमारी जीवन है। हमारे जीवन में भी चार मुख्य पिलर हैं। उन चारों पिलर्स पर हम अगर ध्यान देते हैं तो हमारी लाइफ हंड्रेड परसेंट सुख शांति वाली हो जाएगी। कहाँ कमी है वो हम आपको बताते हैं। जैसे एक तो हमारा होता है स्वास्थ्य, वो एक पिलर है। हमारा स्वास्थ्य अच्छा है तो हम खुश हैं, तो ये है फिजिकल हेल्थ। दूसरा, जिसका हम सभी जानते हैं हम कैसे ध्यान रखना है और हम ध्यान रखते भी हैं। दूसरा है मेंटल हेल्थ, मानसिक। तो मन को भी हमें कैसे स्वस्थ और तंदुरुस्त रखना है उसके लिए भी हम कई उपाय करते हैं। हिल स्टेशन पे जाएंगे, सिनेमा देखने जाएंगे या लाफिंग सेंटर जाएंगे, तो उसको भी प्रसन्न रखने के लिए, खुश रखने के लिए हम काफ़ी उपाय करते हैं कि मन भी खुश रहे। तीसरा है सोशल पिलर, समाज। समाज में भी अपने रिश्ते अच्छे बने रहें, संबंध संपर्क में हमारा सब कुछ ठीक रहे, उसके लिए भी हम बहुत मेहनत करते हैं और अटेंशन देते हैं कि सबके साथ हमारे रिश्ते अच्छे रहें, रिलेशंस अच्छे रहें। अब तीन तो ये पिलर हैं जिस पे हम बहुत ध्यान देते हैं, है ना। तो चौथा पिलर है आध्यात्मिक, स्पिरिचुअल पिलर। यहाँ ये वाला जो पिलर है वो हमारा कमज़ोर है। तो हमने बोला ना, अगर चारों पिलर, चारों टांगे टेबल की जैसे मजबूत होती हैं तो वो हिल नहीं सकती, टूट नहीं सकती, कितना भी वजन उस पर आ जाए।
पर हमारा स्पिरिचुअल पिलर वीक है तो कोई भी परिस्थिति हमारे सामने आती है तो हम हिल जाते हैं, दुखी हो जाते हैं, अशांत हो जाते हैं। तो स्पिरिचुअल पिलर को स्ट्रॉन्ग करना है। जब हमारा स्पिरिचुअल पिलर आध्यात्म का ज्ञान होगा, आध्यात्मिकता हम अपने जीवन में कैसे अपनाएं और अपनाएंगे तो हमारा ये पिलर भी स्ट्रांग हो जाएगा, तो खुश खुशी हमारी परमानेंट हो जाएगी। हम कैसी भी भारी से भारी परिस्थिति क्यों ना हमारे जीवन में आ जाए, हम हिलेंगे नहीं, सहजता सहज तरीके से उसको क्रॉस कर लेंगे। तो अब स्पिरिचुअल पिलर कितना इस आध्यात्मिक कितना ध्यान रखना, आध्यात्मिक ज्ञान होना और उसको प्रैक्टिकल लाइफ में यूज़ करना, उसका एक उदाहरण के साथ हम आपको बताते हैं कि कितना महत्व है आध्यात्मिकता का हमारे जीवन में। जो हम नहीं हैं, जो नॉलेज हमें नहीं है, इसलिए हम हमारी लाइफ अप एंड डाउन से गुजरती है, कभी सुख कभी दुख, कभी सुख कभी दुख। तो इसको हम एक उदाहरण से बताएंगे कि कितना इसका फ़ायदा होता है। देखिए, आप सबने एक कहानी ज़रूर पढ़ी होगी, मोस्टली सभी उस कहानी के बारे में जानते होंगे। छोटी क्लासेस में हम कहानी पढ़ते थे, अंगुलीमाल डाकू की कहानी पढ़ते थे कि वो एक डाकू था और वो क्या करता था कि जंगल में रहता था और रात को समय, मतलब वो आसपास के गांव में जाता और जो भी उसको शिकार मिलता, व्यक्ति मिलता, उसको मार के उसकी उंगली काट के उसकी माला बनाता था कि मैंने कितनी व्यक्तियों की हत्या की। वो उसका स्वभाव था उस डाकू का, इसीलिए उसको अंगुलीमाल डाकू कहते थे। तो इसलिए आसपास के गांव वालों को उस डाकू से बड़ा खौफ रहता था। वो घने जंगलों में कहीं रहता था। तो भय का वातावरण था, डर था, हर रोज ऐसे महसूस होता था आज पता नहीं किसका अंत समय आने वाला है। इतना भय उस डाकू का था। तो कुछ दूरी पर महात्मा बुद्ध को जब ये संदेश मिला कि उस फलां गांव में ऐसा भय है, तो क्योंकि महात्मा बुद्ध समाज सुधारक थे, आध्यात्मिक महापुरुष थे, तो उन्होंने सोचा उन गांव वालों को इस भय से मुक्त करना है। ये उन्होंने अपने मन में दृढ़ निश्चय किया और वो उस गांव में आए। तो जब लोगों, लोग सभी उनसे मिले और उन्होंने बताया, तब उन्होंने कहा, चिंता नहीं करो, आप इस भय से, हम इससे आपको मुक्त करेंगे। महात्मा बुद्ध बहुत महापुरुष, आध्यात्मिक पुरुष थे। उन्हें आध्यात्मिकता का ज्ञान था, उनकी अलौकिकता थी, उनकी दिव्यता थी, उनके अंदर अलौकिकता थी, तो वो निर्भय थे। जो आध्यात्मिक पुरुष होते हैं वो डरते नहीं हैं, निर्भय होते हैं, क्योंकि वो सत्य के रास्ते पर चलते हैं और जहाँ सत्य होता है वहाँ डर और भय नहीं होता। तब महात्मा बुद्ध ने उनकी बात सुनकर फैसला किया और उनसे कहा कि ठीक है, हम आप सभी को इस भय से मुक्त करेंगे। तो महात्मा बुद्ध ने फैसला किया और वो रात में ही उस घने जंगल में चल पड़े जहां वो डाकू रहता था। गांव वालों ने मना भी किया, पर उन्होंने कहा नहीं, इस समस्या का समाधान करना है, क्योंकि वो निडर निर्भय थे। तो, तो गांव वालों ने सोचा आज तो इनका समय आ गया। लेकिन महात्मा बुद्ध उस घने जंगल में चलते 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 अचानक एक आवाज आई, ठहर जा। बहुत खौफनाक आवाज, ठहर जा। तो महात्मा बुद्ध को उस बात, उससे कोई फर्क नहीं पड़ा, वो विचलित नहीं हुए, वो अपनी ही चाल में चलते रहे। फिर दोबारा से आवाज आई, ठहर जा। तब भी महात्मा बुद्ध को कोई फर्क नहीं पड़ा। तब उस डाकू को आश्चर्य हुआ कि ये कौन सा पुरुष है, मेरे नाम से ही सब कांपते हैं और इतना बोलने के बाद भी इस पुरुष को कोई फर्क नहीं पड़ा। तब वो उनके सामने आकर बोलता है, डाकू महात्मा बुद्ध के सामने आकर कहा, ठहर जा। तब महात्मा बुद्ध रुके और शांत स्वभाव से थोड़ी देर तक उसको देखते रहे। फिर उन्होंने कहा, मैं तो ठहर गया हूं, पर तू कब ठहरेगा?
ये शब्द उन्होंने उससे बोले और वो शब्द इतने प्रभावशाली थे कि उसको हैरानी हुई कि मुझसे जो खौफ से सामने भी नहीं आते, और ये ऐसा कौन सा पुरुष है जो खड़ा है और मुझसे ऐसे बातें कर रहा है। तो वो सोचने पर मजबूर हो गया। तो महात्मा बुद्ध ने क्या कहा? ठहर जा। उसने कहा, डाकू ने कहा ठहर जा। तो महात्मा बुद्ध ने कहा, मैं तो ठहर गया हूं, तू कब ठहरेगा? थोड़े समय के लिए उसको, डाकू को आश्चर्य हुआ और वो समझ गया उनकी बात का मतलब। उनका व्यक्तित्व इतना प्रभावशाली था, उनके बोल इतने शक्तिशाली थे कि वो उस समय उनके चरणों में गिर गया और क्षमा मांगने लगा। तो उसे अपनी गलती का एहसास हुआ। अब गांव वाले के सामने ऐसे क्यों नहीं हुआ और महात्मा बुद्ध के सामने ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि वो एक स्पिरिचुअल आध्यात्मिक महापुरुष थे। उन्हें आध्यात्मिकता का ज्ञान था। वो निडर थे, निर्भय थे, सत्य के रास्ते पर थे। तो ये थी निर्भयता की शक्ति, ये थी सत्यता की शक्ति, ये थी वो आध्यात्मिक स्पिरिचुअल पावर जिसके बलबूते पर महात्मा बुद्ध में एक अलौकिकता नजर आई और वो भयंकर डाकू उनके सामने समर्पण हो गया। तो जब हम सत्य के मार्ग पर होते हैं, आध्यात्मिक ज्ञान हमें होता है, तो हमारा मार्ग भी सत्य का होता है और हम निडर और निर्भय होते हैं। तब हमें कोई भी हिला नहीं सकता, डगमग नहीं कर सकता, हम पर कोई प्रभाव नहीं डाल सकता। चाहे सामने डाकू आ जाए, चाहे सामने शेर आ जाए, चाहे भयंकर से भयंकर बीमारी ही क्यों ना आ जाए, कोई परिस्थिति क्यों ना आ जाए, अगर सत्यता की शक्ति है और निर्भयता है तो हम हर चीज को क्रॉस कर सकते हैं। ये किससे आती है? सत्यता की शक्ति कैसे आई? निडरता कैसे आई? निर्भयता कैसे आया? ये गुण।
ये गुण आया आध्यात्मिक ज्ञान से, आध्यात्मिक नॉलेज से। तो एक दवाई क्या काम करेगी जो आध्यात्मिक पावर काम करती है? क्योंकि आध्यात्म हमें सीधा परमात्मा से कनेक्ट हो जाते हैं हम, क्योंकि गॉड इज़ ट्रुथ, भगवान ही सत्य है। जब हम सत्य के मार्ग पर चलते हैं तो हम सत्य सत्य भगवान से जुड़ा होता है और उसकी पावर हमारे साथ कार्य करती है। तो अब देखिए, इतने भयंकर डाकू से हमने, महात्मा बुद्ध ने अपनी स्थिति से ही, अपने बोलों से ही उसको समर्पण करा दिया। लेकिन अगर यही डाकू सरकार के पकड़े, पकड़ में आता तो सरकार क्या, कोर्ट उसको क्या फैसला देती? या तो आरी आजीवन कारावास या सजाए मौत। तो दुनिया का फैसला क्या होता? ये होता। तो क्या उससे वो व्यक्ति सुधर जाता? नहीं। लेकिन आध्यात्मिकता की शक्ति ने क्या किया? आध्यात्मिकता की शक्ति ने क्या कमाल किया कि उसको पाप कर्म करने से रोक भी दिया, सुधार भी दिया और उसका आगे का जीवन भी श्रेष्ठ बन गया। वो आगे चलकर महात्मा बुद्ध का शिष्य बना और उसका खुद का जीवन भी सुधर गया और वो उस बीमारी से, उस बुरे कर्म से भी हट गया। ये है आध्यात्मिकता की शक्ति। तो ये आध्यात्मिक ज्ञान, ये शक्ति हमारे पास होगी तो हम भयंकर से भयंकर परिस्थितियों का भी सामना सफलतापूर्वक कर सकते हैं। ओम शांति।